Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो कभी-कभी हमें लगता है कि ब्रेकफास्ट ऐसा हो जो झटपट से बन जाए और बहुत tasty भी हो। तो मैं आज आपके लिए एक ऐसे ही ब्रेकफास्ट की रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि बहुत ही कम ingredients में और बहुत ही जल्दी रेडी हो जाएगा और बहुत tasty भी लगता है। तो वो है अचारी पराठे की रेसिपी। तो full video ज़रूर देखिए, I am sure आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास जो बेल आइकन आता है उसको प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आगे आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो इसके लिए हमने सबसे पहले एक बोल ले लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ एक cup आटा। ये 200 से 250 ग्राम करीब आटा है और इसमें हम लेंगे थोड़ा सा नमक, बहुत थोड़ा सा, क्योंकि हमें अभी इसमें डालना है achar ka masala. तो जो भी आपका फेवरेट अचार हो उसका आप मसाला ले लीजिए। और ये देखिए थोड़ा सा इसमें oil भी रखा है मैंने, oil इसका निकाला नहीं है मैंने सारा, क्योंकि वो मोइन का काम करेगा आटे में। तो ये मैंने करीब दो से तीन टेबलस्पून के करीब achar ka masala ले लिया है। ये आम के achar ka masala है। तो ये मैं इसमें मिक्स कर दूँगी, क्योंकि इसमें नमक होता है इसलिए हमने बहुत कम नमक डाला है। आपका, आपकी मर्ज़ी नहीं हो तो आप नमक मत ऐड करिए, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करिए। तो इसको हम मिक्स कर देंगे अच्छे से। ये मैंने मिक्स कर दिया। अब इसमें मैं हल्का हल्का पानी डाल के और इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लूँगी। और फ्रेंड्स ये बहुत ही tasty लगता है paratha. तो ये देखिए अब ये हमारा एक डो तैयार हो गया है सॉफ्ट। इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए आप। अब इसे हम ढक कर रख देंगे फाइव टू टेन मिनट्स के लिए सेट होने के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स आटा हमारा सेट हो चुका है और अब इसकी मैं, इसके ऊपर मैं एक चम्मच ये ghee डाल रही हूँ। इसको थोड़ा सा हम मथ लेंगे और फिर इसकी हम लोइयाँ तैयार कर लेंगे। तो जितने भी बड़े पराठे आपको चाहिए उस हिसाब से आप लोइयाँ तैयार कर सकते हैं। वैसे ये paratha थोड़ा सा थिकी होता है इसलिए, और आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो मेरे चार लोइयाँ इसमें से तैयार हुई हैं इतने आटे में से। और अब इसको हम रोल करेंगे और इधर मैंने एक तवा रख दिया है प्री हीट होने के लिए। तो थोड़ा सा सूखा आटा लेकर हम इसको रोल कर लेंगे। और आप जिस भी शेप में बनाना चाहें, गोल, ट्रायंगल, आप किसी में भी बना सकते हैं। मैं ट्रायंगल शेप में बना रही हूँ। तो एक बार बेलने के बाद मैं इसमें घी लगाऊँगी। आप घी में चाहें तो घी में, वरना रिफाइन में किसी में भी इसको oil में आप बना सकते हैं, सेक सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ट्रायंगल शेप दे दी घी लगाने के बाद और अब इसको मैं रोल कर देती हूँ। बहुत ही झटपट से और बहुत ही tasty बनने वाला ये ब्रेकफास्ट है फ्रेंड्स, अलग तरीके का पराठा है। तो ये देखिए अब हमारा तवा भी प्री हीट हो गया है और मैंने एक थोड़ा सा उसको घी लगा के ग्रीस कर दिया है और चारों तरफ मैं स्प्रेड कर दूँगी घी को। तवे को हम ग्रीस कर देंगे अच्छे से और अब इस पे मैं पराठा डाल देती हूँ। कभी-कभी हम स्टफिंग वाले पराठे खाते खाते बोर हो जाते हैं, तो ये एक न्यू तरीके का बिल्कुल पराठा है। अब ये देखिए एक तरफ से सेक चुका है, दूसरी तरफ से भी हम इसको हल्का सेक लेंगे। और अब ये दूसरी तरफ से भी सिक चुका है और अब एक चम्मच मैं इस पे घी डाल रही हूँ और इसको हम दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए ये हमारा जो पराठा है दोनों तरफ से सिक चुका है।
तो अब ये रेडी है हमारा पराठा, इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए कितना प्यारा इसका कलर और टेक्सचर आया है, दोनों तरफ से अच्छे से सिक चुका है ये। तो अब मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ और दूसरा पराठा तवे पे डाल देती हूँ। और देखिए फ्रेंड्स, रेडी है हमारे बहुत ही tasty और बहुत ही डिलीशियस अचारी पराठे, जिसको मैंने बटर के साथ गार्निश किया है। वैसे तो इसमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, फिर भी आप चाहें तो चटनी और सॉस के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए और पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए और ज़रूर ट्राई करिए इस रेसिपी को। Thanks for watching.